हाय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो जैसा कि जो है SSC CGL का NOTIFICATION out हो चुका है, तो कुछ फॉर्म भरते समय कुछ जिम्मेदारी हैं वो हमें वो निभानी चाहिए। तो कुछ तो ये कन्फ्यूज़न पैदा हो रहा है कि एग्ज़ाम कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से टीयर हैं, इसमें कौन सा टीयर ख़त्म हुआ है, कौन सा टीयर बढ़ाया गया है, कौन-कौन से सब्जेक्ट बढ़ाए गए हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट हटाए गए हैं। इस सारी डिटेल को मैं आज आपके लिए बताने जा रहा हूँ। जितना भी आपका कन्फ्यूजन है वो सारा का सारा दूर हो जाएगा। तो चलिए हम बात करते हैं आज के जो SSC CGL notification जो आउट हुआ है 2022 का। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे फॉर्म की डेट क्या रहने वाली है। तो यहाँ पर फॉर्म की डेट की जब बात करेंगे तो 17 तारीख से फॉर्म भरने स्टार्ट हो गए, यानी कल से फॉर्म भरने स्टार्ट हो गए हैं। तो लास्ट डेट की जब मैं बात करूँगा तो लास्ट डेट आपकी हो जाएगी 8 तारीख दसवां महीने, यानी 8 अक्टूबर तक आपको फॉर्म भर सकते हैं। ओनली 20 दिन का टाइम आपको मिला है, आप फॉर्म भर सकते हैं। मिनिमम एज की मैं बात करूँ, मिनिमम एज आपकी 18 साल होनी चाहिए। 18 साल अगर आपकी एज है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। बात करेंगे मैक्सिमम एज की, तो मैक्सिमम एज आपकी 27 से 32 साल होनी चाहिए पोस्ट वाइज। कुछ पोस्ट में 27 साल तक मांगी है, कुछ पोस्ट में जो आपका 32 साल तक मांगी गई है। टोटल वैकेंसी इस बार जो है SSC CGL की आई है वो कम से कम 20,000 वैकेंसी है। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ आप समझ सकते हैं कि पहली बार जो है SSC CGL की तरफ से 20,000 वैकेंसी आई है। तो आप सोच सकते हैं कि इसमें सिलेक्शन आपको पक्का हो सकता है अगर आप अच्छे से मेहनत कर लेते हैं तो। तो डियर फ्रेंड, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करेंगे तो आपको पता है कि बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, किसी भी बोर्ड से हो, किसी भी स्ट्रीम से की हो, उसकी कोई बात टेंशन नहीं है। आपको बैचलर डिग्री आपके पास कंप्लीट होनी चाहिए। तो डियर फ्रेंड्स, बात करेंगे एग्जाम पैटर्न की। तो एग्जाम पैटर्न में क्या है कि सबसे पहले एग्जाम टीयर 1 होता था, उसमें क्या है कि अब 4 सब्जेक्ट आपको मिलेंगे, जिसमें पहला सब्जेक्ट आपको रीजनिंग मिलेगा। रीजनिंग के आपको 25 क्वेश्चन मिलेंगे, 25 क्वेश्चन जो है आपके 50 मार्क्स के हो जाएंगे, ये आपका हो जाएगा। फिर आपको जीएस सब्जेक्ट मिलेगा। जीएस में क्या है कि आपको 25 क्वेश्चन मिलेंगे और यहाँ पर आपको 50 मार्क्स के ये भी हो जाएंगे। तो बात करेंगे मैथ आपका आएगा, मैथ जो है आपका, मैथ के भी आपको 25 क्वेश्चन और आपका ये भी आपका 50 मार्क्स का हो जाएगा। तो बात करेंगे इंग्लिश की, तो इंग्लिश की जब हम बात करेंगे तो इंग्लिश के भी 25 क्वेश्चन आपको मिलेंगे, तो यहाँ पर 50 मार्क्स का हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा चेंजेस आया है इसके अंतर्गत। पहले क्या होता होता था कि आपके 200 नंबर का इंग्लिश का पेपर होता था और आपका 200 नंबर का इस तरीके से आपके जो पेपर सीजीएल के हुआ करते थे। तो उसमें क्या है कि अब सारा का सारा चेंज कर दिया, आपको रीजनिंग बढ़ा दिया गया है, रीजनिंग बढ़ा दिया, जीएस बढ़ा दिया, यहाँ पर आपको ये सब्जेक्ट बढ़ा दिए गए हैं और आपको 50-50 मार्क्स का कर दिया गया है। तो बात करूँ यहाँ पर मेजर कन्फ्यूजन क्या पैदा हो रहा है कि जो आपका एग्जाम टीयर है वो ओनली क्वालिफाइंग कर दिया गया है। अब अब जो टीयर 1 का एग्जाम होगा ओनली क्वालिफाइंग है। अगर आप इस पेपर को क्वालिफाई नहीं कर पाते इस एग्जाम को तो आप सेकंड टीयर में नहीं बैठ पाएंगे। तो सेकंड टीयर की जब मैं बात करूँगा तो सेकंड टीयर में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं आपके। सेकंड टीयर में क्या है कि आपको 4 सब्जेक्ट सेम रहेंगे, कौन-कौन से, यानी आपका रीजनिंग हो जाएगा, जीएस हो जाएगा, मैथ हो जाएगा और इंग्लिश हो जाएगा।
इसमें एक सब्जेक्ट और बढ़ा दिया गया है जिसमें कंप्यूटर आपको बढ़ा दिया गया है। कंप्यूटर सब्जेक्ट आपके लिए बढ़ा दिया गया है। तो यहाँ टोटल टीयर टू में फाइव सब्जेक्ट बन जाते हैं जो कि आपके लिए ज़रूरी है। बात करेंगे यहाँ पर टीयर थर्ड, जो टीयर थर्ड आपका होता था वो अब ख़त्म कर दिया गया है। टीयर थर्ड जो आपका बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है, उसकी जगह पे आपको टाइपिंग टेस्ट देना ज़रूरी है। किसी भी पोस्ट में आप जाते हैं, किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, आपको टाइपिंग टेस्ट देना ज़रूरी होगा। तो डियर फ्रेंड, जैसे कि बताया कि एग्जाम जो टीयर वन है आपको क्वालिफाइंग है, तो हम बता दूं आपके लिए कि जो 200 मार्क्स का पेपर होगा उसमें से आपके लिए क्या है कि जो जनरल वाले व्यक्ति हैं वो 30% से अधिक मार्क्स लेके आने हैं, तभी आप सेकंड टीयर के लिए क्वालिफाइंग हो पाएंगे। बात करूंगा ओबीसी और जो आपका ईडब्ल्यूएस है उसके लिए 25% मार्क्स लाने ज़रूरी हैं, तब आप सेकंड टीयर के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर सेकंड की, यानी जो आपका अगला है 20% मार्क्स आपको चाहिए ऑल कैटेगरी के, जो भी एस सी एस टी वाले हैं उनके लिए 20% मार्क्स हैं, तभी आप जो है टीयर टू में बैठ पाएंगे। तो डियर फ्रेंड्स, इतना आपका जो कन्फ्यूजन है दूर हुआ होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक लगे जय हिंद जय भारत।